Ramadan मुबारक टू ऑल। अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करूँगी कि सब खैरियत से होंगे। सो यहाँ पे मामा गूंद रही थी आटा क्योंकि सहरी के लिए रेडी कर रही थी, प्रिपरेशंस कर रही थी। हम बारह आई थिंक बारह या साढ़े बारह हो रहे हैं, तो मामा कह रही हैं अभी आटा गूंद कर रख दिया जाए तो कुछ टाइम पड़े रहने से आटा जो वो अच्छा हो जाता है। तो हम जो है आटे में पराठों में नमक डालते हैं, आप डालती हैं या नहीं ज़रूर बताइएगा। अच्छा जी, आज मैंने मुझे काफ़ी दिनों से मतलब पराठे वगैरह डॉक्टर ने मना किए थे, बट लेकिन आज जो है सहरी वो अच्छी सी बन रही है। तो फिर मैंने भी सोचा कि मैं आज पराठा खाऊंगी। तो ये होती है हमारी सहरी सिंपल सी, क्योंकि हम दोनों ही सहरी करते हैं, मामा और मैं, और भाई बाहर से सहरी कर लेते हैं। सो ये रूटीन है हमारी। आप बताएं आपकी क्या रूटीन है? मैं आटा गूंद रही थी और मैं उनके पास बैठी थी बिकॉज़ मैंने सोने की इतनी कोशिश की पर नींद नहीं आ रही थी। पता नहीं क्या बात है, Ramadan में वाकई में नींद नहीं आती जब तक सहरी ना कर लो, और मामा तो सहरी करके ही सोती हैं। तो यहाँ पे आटा गूंद रही थी, मैं उनके पास बैठी हुई थी। आटा गूंद के अब हम थोड़ी देर के लिए सोने की कोशिश करेंगे, अगर नींद आ गई तो फिर सो जाएंगे और फिर सहरी टाइम उठते हैं। सो अब जो है तकरीबन दो ढाई बज चुके हैं और अब मैं उठ चुकी हूँ।
तकरीबन दो अट्ठावन I think हो गए हैं, बजने वाले हैं और थोड़ा ही टाइम रह गया तकरीबन सहरी में।
मैंने घंटा आधा घंटा जो है वो नींद ले लिया, जबकि मामा ने नहीं ली।
और हमने रात को इतनी कोशिश की नींद आ जाए, नींद आ जाए, नींद तब आती है जब सहरी का टाइम होने वाला होता है।
तो मुझे तो नींद आ गई थी और मैंने घंटा आई थिंक या डेढ़ घंटा की नींद ले ली है। तो इससे अच्छा हो जाता है, आप नींद ज़रूर ले लिया करें, और क्योंकि फिर आपको तहज्जुद पढ़ने का भी टाइम मिल जाता है, एक बोनस पॉइंट हो जाता है आपके पास ये बातें अच्छी अच्छी करने का।
तो अभी नींद आई थी कुछ टाइम पहले, मेरा ख्याल आधा घंटा पहले, और अब चलते हैं बाहर।
और Ramadan में तो आपको पता है कितना ज़्यादा सवाब मिलता है। सो अब हम उठेंगे और अपना अपने आप को फ़्रेश करेंगे। और मैं काफ़ी दिन हो गए थे Ramadan में ना मेरी रूटीन बड़ी ख़राब सी हो जाती है ब्रश वगैरह की, तो इसलिए मैं आज ब्रश करूँगी। और सहरी से पहले मैं ब्रश कर लेती हूँ, लेकिन कभी कभी होता है कि मैं डंडी मार जाती हूँ कि ब्रश नहीं करती। सो मैं ब्रश करती हूँ, फ़्रेश होती हूँ और फिर नेक्स्ट आपसे मिलती हूँ। चलें जी, मैं फ़्रेश हो चुकी हूँ और अब मामा जो है वो पराठे बनाने लग गई हैं, सहरी जो है वो रेडी करने लग गई हैं। भाई जो है बाहर से भी चने वगैरह लेने गया हुआ है आई थिंक। तो अब हम पहले सबसे पहले पानी पी लेते हैं। मैं सहरी से पहले एक गिलास पानी जो है वो ज़रूर लेती हूँ और ज़रूर पीती हूँ। आप भी पिया करें और हो सके तो सहरी से पहले भी और सहरी के बाद भी खजूर ज़रूर खाया करें, क्योंकि खजूर खाने से आपकी प्यास नहीं लगती और जो है आपको सारे विटामिन, सारी मतलब क्या कहते हैं न्यूट्रिशंस मिल जाते हैं। आप पूरा दिन बहुत अच्छे से एक्टिव होकर गुजारते हैं। एंड वन मोर टिप के अगर आप खजूर खाते हैं, चबाते हैं और उसके ऊपर पानी पी लेते हैं तो इस तरह से आपको प्यास का एहसास भी ज़्यादा नहीं होता। तो यहाँ पराठे बन रहे हैं जी, यहाँ पे बल वाले पराठे बन रहे हैं जो कि मेरे बहुत ज़्यादा फेवरेट हैं। मैं ये बल वाले पराठे शौक़ से खाती हूँ, तो आई थिंक बहुत से लोग शौक़ से खाते हैं। तो यहाँ पे मामा पराठे बना रही थी और मैंने सोचा कि इन्हें ही देख के मैंने सोचा कि चलो आज ना रूटीन तोड़ो और आज पराठा खाओ। बल्कि काफ़ी दिन से मैंने आठ नौ रोज़ों में दस आई थिंक दस रोज़े हो गए हैं, तो उन डेज़ में मैंने एक भी पराठा नहीं खाया, लेकिन आज थोड़ा दिल कर रहा है पराठा खाने का। मुझे पराठे जो है वो नमक वाले अच्छे लगते हैं, इवन कि मैं वो वैसे ही भी खा जाती हूँ विदाउट सालन एंड बाकी चीज़ों के बगैर। यहाँ पे मामा ने पराठे बनाना स्टार्ट कर दिए हैं। दूसरी साइड पे आई थिंक चाय बन रही है और अंडा वगैरह फ्राई करेंगे और सालन जो रात का बना हुआ था वो यूज़ करेंगे। और ये इस तरह से हमारी सहरी होती है बहुत खामोशी के साथ, और ये वो क्योंकि हमारे घर में इतने ज़्यादा अफराद नहीं होते। और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि इन डेज़ में आप इबादतों में ज़्यादा टाइम गुजारें। ये खाना पीना तो हमेशा चलता ही रहता है, लेकिन आई नो कि इफ्तारी और सहरी का अपना मज़ा है, लेकिन फिर भी ज़्यादा कोशिश करें कि आप जो है ना वो ज़्यादातर इबादतों में टाइम गुजारें। तो यहाँ पे अंडा फ्राई करने लगी हैं। मैं थोड़ा कम खाती हूँ, लेकिन मामा को हाफ़ फ्राई अंडा बहुत पसंद है, तो अब वो अंडा फ्राई करेंगी। हम उतनी देर जल्दी से पापा को उठा लेते हैं। अब मैं थोड़ा सा बाहर देख रही थी, इतना अच्छा मौसम था, इतना सुकून सुबह में होता है सच्ची में बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पे अंडा फ्राई हो रहा है जी, सभी इसे उतार लेंगे प्लेट में और इसके ऊपर काली मिर्च जो है वो डाल देंगे और ये हमारा जो है ये भी तैयार हो जाएगा। और मामा ने अभी भाई को चने लेने भेजा हुआ है, क्योंकि सुबह में चने बहुत अच्छे लगते हैं। मैं थोड़ा कम खाती हूँ, लेकिन भाई वगैरह ज़्यादातर भाई ज़्यादा पसंद करते हैं। तो यहाँ पे साथ साथ मामा चाय भी बना रही हैं ताकि टाइम जो है वो ज़्यादा गुजर ना जाए, इतना टाइम रह भी नहीं गया। तो यहाँ पे मैं जो है पानी पीने लगी थी, सहरी के लिए पानी जो साथ ना पानी रखने लगी थी। तो यहाँ पे है जी मेरा ये सहरी, मेरा नाश्ता। यहाँ पे टिंडे का सालन है और क्या कहते हैं अंडे हैं, अंडा है बल्कि, और दही है, लेकिन मैं ज़्यादातर दही और सालन के साथ खा रही थी, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने सहरी कर ली है, अब हम चाय पियेंगे। मैं ज़्यादा चाय नहीं पीती, थोड़ी सी चाय पीऊँगी और बस। ये थी मेरी sehri routine. होप्स हो कि आपको अच्छी लगी होगी। मैंने कोई ज़्यादा वो नहीं किया, जो मैंने देख करती हूँ मैंने वही आपसे शेयर किया। होप्स हो कि आपको पसंद आएगा। सहरी हो गई है, अब नमाज़ पढ़ेंगे, देन सो जाऊँगी, क्योंकि सुबह स्कूल जाना होता है तो साढ़े सात बजे दोबारा से उठना पड़ता है। तो अल्लाह हाफिज़, जज़ाकल्लाह, दुआ में ज़्यादा से ज़्यादा याद रखें।